चर्चा पुरान को अब यहाँ पर ब्राम दिया जाए और धर्म चर्चा के लिए अपने दिल और दिमाग को परमात्मा से नेटबर्क मिलाएंगे बड़ी स्रद्धा और भक्ती और लगन के साथ दोनों हाथ जोड़िएगा और दिल की तिजोड़ी में अपने परमात्मा को खोजिएगा ओम्हृम्हःप्षिकाल्पतरू शांति नाथाय नमाः ओम्हरीम्ष्री चारिचक्वर्ति आचारिशांतिशागर बीरशागर श्युर्शागर धर्मसागर अजिस्सागर श्रियानिसागर अभिनन्दनसागर आय नमो नमहा सिद्ध पर्मात्मा के प्यारे प्यारे भगतात्माओ संगठन और समनवाई की भावना ये हमारे और आपके सभी के जीवन में मोल और चूल से परिवर्तन ला सकती है चाहे ग्रस्त का जीवन हो या ब्रक्त का जीवन आज संगठन की आवसकता बिनास के लिए नहीं बिकास के लिए चाहिए ग्रस्त जीवन में भी पारिवारिक जीवन में भी समायोजन और संगठन चाहिए वह पहले भावात्मक रूप से होना चाहिए आप जरूर आज यहाँ दो बजे आये हैं परन्तो दो दिन पहले से आपके दिल ने यह फाइनल कर लिया था दिल से दो दिन पहले आप दो बजे यहाँ भरत भगवान के चरणों में आना है यह पहले आप आचुके थे फिजिकल रूप से आज आप यहाँ आए ऐसे ही मैं आप से कहूँगा अपने फैमली मेंबर हो चाहिए आपका फैवरेड मैन हो चाहिए परमात्मा से रिलेशन हो चाहिए महात्मा से हो साहिए पती से हो चाहिए पुत्र से हो उसके जो रिलेशन बनाए वाया भावात्मक रूप से बनाईएगा क्योंकि दुनिया में सबसे वरा रिलेशन होता है संसारिक दरश्टी से देखा जाए तो मा और शिशू का होता है वहाँ भासा जो होती होए भावात्मक होती है मा की या पिता की वह बातों को नहीं देखता है वह ब्यक्ति के ओरा जो भावना है एलसेसियन डाग जो होते हैं वो किस्से पर चोर को पकड़ते हैं उसके भावना का औरा होता है तीठंकरों का समोसरण में भावना का उनकी साधना का ही तो औरा है कि सेर और गाए एक घाट पर बैठते हैं तो आज यहाँ पर महलाओं का माताओं का यह जो समा योजन है इस दुनिया में समर्पन और बलिदान यदि दुनिया में कोई करता है तो एक मा का बलिदान एक मा का अपने पुत्र के लिए समर्पन जो होता है महानात्मा वो ग्यानाणों ग्रंथ है जिसमें सुभचंद आचारी कहते है यह बसुंधरा इन सील वती नारियों के सील से देखो नारियों का नाम लिया और नारी शुरुमनी हमारे माता जी आ गए खुरी बसुरुमनी हमारे गनाजी जेकारए गुरमाका जेकारए नात्वती मारा का पुर दिल से लिगा के दे ये ये देखा भाओं का ओरा बे भाओं का ओरा है कि माँ दोड़ी दोड़ी आगी महानात्माओ नारी के अनेग रूब है मैं आज कहता हूँ इस दुनिया में जो लगबग सोला सों से अधिक जो सादू है यदि युए सादू बने है तो विशेश कर उनकी मा की प्रेड़ना और संसकार से ही बने हुए है और जो विभायत बने हुए है माता जी को भी संग में भेजने के लिए इनकी माने ही प्रेड़ना की थी और माने ही स्विकृती का पत्र लिखा था याद रखो चाए हमारे आचारी भगवंत सुर्शागर हो चाए भारत के जितने भी सादू है वह यदि आध्यात में छेत्र में आये हैं तो मा के संसकार और प्रेड़ना और भावना से ही आये हैं क्योंकि नारी जो होती है वह ममता और समता की एक मूरत होती है ग्यानानणों की जो मैं बात कर रहा था उसमें सुप्शंद आचारी कहते हैं इस भूमी की सोभा सीलवती और धर्मात्मा नारीयों से है नारी की भूम कहा बिशेस रही है नारी को पत्नी का एक धर्म पत्नी भी कहते है कैसी धर्म पत्नी होना चाहिए अपनी का यदि रोल आज की नारियां रोल करने लगें तो अपने पती को धर्म में भी लगा दे देंगी हम तो कहते हैं आज के बाद दिल्ली में हो या दुनिया के किसी भी महलाओं के सम्मेलन हो तो अपनी पत्नियों को अपने बेटों को अपने बेटों को और अपने पती क को साथ में लाना ही चाहिए इस से आप लोगों का प्रेम बढ़ेगा ये सामुहिक जो सम्मेलन हो रहा है तीन दिन तक चलेगा सामुहिक सम्मेलन होने से सदभावना जागरत होती है परस्पर में प्रेम और बास्चल की अभी प्रद्धी हुआ करती है तो पत्निया कैसी होना चाहिए छेलना जैसी हो कि अपने पति को भी मित्थातु से निकाल करके सम्म्यक्त में लगा दें नारी का महत्तु बहुत है कि सहरचारणी भी कहा गया है सीता जैसी पत्नी कि जो सुक दुख में अपने पत्ती के साथ नगे इसलिए नारी को सहरचारणी भी कहा है और नारी को पती ब्रता भी कहा है व्यक्ति को जरूर पती ब्रता होना ही चाहिए पती ब्रता मतलब निश्था एक आगरता चाहिए परमात्मा के प्रती हो चाहिए महत्मा के प्रती हो या पती के प्रती हो मैना सुंद्री जैसी व्यक्ति को जरूर अपने पती कोि यदी परमिश्वर मानने लगे तो मैं कहता हूँ आपका घर स्वर्ग बन जाएगा यदी घर को स्वर्ग बनाना हो तो दो काम जरूर करना चाहिए महलाओं को एक जिद करना छोड़ देना चाहिए यदि महला हैं जिद करना छोड़ दें क्योंकि ये प्रेम चंद मुंसी जो राइटर हुए हैं उन्होंने बहुत अच्छी बात कही है नारी यदि किसी से प्रेम करे तो अपना प्राण दे दे और नारी यदि रूठ जाए तो प्राण इसलिए महानात्माओ चतुर्थ काल में जैसे तीठंकर की जननी का महत्तु था क्योंकि तीठंकर की माता पिता पिता उसी भव से या ज्यादा से ज्यादा तीन भव में मुक्ष गानते हैं ऐसे इस पंचम काल में अपेक शाकरत इन मुनियों की और आरिकाओं की जो मा हैं उनों वह भी सम्मान्नी और स्मरनी हैं क्योंकि उनके ही ऐसे पुत्र होते हैं बतलाईए आपके कितने पुत्र हैं ऐसे ही पुत्र हुए हैं सोला सो लगबक साड़े पांस सो ही सादू ऐसे हुए हैं जिनकी माने उसे ऐसा दूद पिलाया है जो दिगंबर भेश को धारण किया है तो हम ये जरूर कहेंगे मदर्सा जैसी मा यदी हो जाएं तो निश्चित है जीवन में परिवर्दन आ सकता है इसलिए जीवन रूपी बगिया में जीवन रूपी बगिया की मालिन माताएं और बहने हुआ करती हैं और भगवान के समोशरण में भी देख लीजेगा भगवान आदिनाज से भगवान महावीर तक के समोशरण में देख लीजेगा स्राविकाय की संख्या जादा रही है तीन गुनी रही है परन्तु याद रख लेना मोक्ष जाने के लिए पुरुस परयाई ही चाहिए और पुरुस ही मोक्ष जाएंगे इसलिए महलाओं को भी भविस्थ में अभी इस जन्व में दीख्षा धारन करके फिर पुरुस बनके मोक्ष कल्यान कीजे हम आप लोगों से यही कहूंगे इस महला सम्मेलन से आप लोग जरूर एक काम कीजिएगा कि अपने परिवार में जैसा धन कमाने का मैनेजमेंट बनाते हैं ऐसा धर्म कमाने के लिए धर्म के लिए भी मैनेजमेंट बनाईए भारत की महलाओं को और जैन महलाओं को यह सोभाग मानना चाहिए और भाग मानना चाहिए महाँ भाग मानना चाहिए कि आज भारत में सोला सो सादूओं में सबसे ज़्यादा दिख्षित काल की और सबसे पुरानी सांती सागर को यदि किसी ने दर्सन किया है तो महलाओं की सेष्ट पर आयारिका को धारण करने वाली ज्यानमती माताजी है और उनके सानिद में आप लोग यहां पर हाराए है तो निश्चित आप लोगों के लिए महला मंडल के संपूर्ण आपको सापरिवार हमारी बहुत-बहुत मांगलिक भावना है परन्तु हमारा आशीरबाद जो है अभी ड्यू है हमारा पूरा दिल से आशीरबाद दिल्ली वालों को 20 तारीक को 2 बजे दिये दूँगा यह आपको मैं परामिस करता हूँ सबको आशीरबाद